Hello Friends, मेरे चैनल पे आपका स्वागत है मेरे चैनल से जुरे रहने के लिए मेरे चैनल को जोर सब्सक्राइब करें और साथ में यह नोटिफिकेशन पे क्लिक कर दे ताकि मैं कोई वीडिया न अप्लोड करूँ मैं step by step बनाई हूँ और अगर आपको समझ भी ना है तो हमें comments करके ज़वर बता है मैं आपको वहाँ पे बता दूँगी तो देखिए ऐसा gate है इस तरीके का gate है तो चलिए अब हम बनाना start करते देखिए इसमें मैं पहले भी रेडि कर लेना है इस तरीके का लगभग 10 भी हमें बना लेना है 10 या 8 आप जितना लंबा gate बनाना चाहते हैं जितना चोराई लंबाई रखना चाहते हैं उसे साब से मैं देखिए 3 4 5 6 देखिए आठ भी बने का मैं एक बीच में छोर दी हूँ जो अब मैं अभी आप लोगों को बना कर बताऊंगी तो इस तरीके का हम हमें आठ भी बना लेना है रेडि कर लेना है तो चलिए देखते है कि कैसे बनाना है देखिए एक घर किये मैं 15 घर का भी बनाई हूँ 15 घर का रेडि की हूँ तो पहले 15 घर का में छान लेना इस तरीके से देखिए बांदिंगी इसको और मैं डबल उनका यूज की हूँ देखिए इस तरीके से में फंदा निकाल लेना है दो बार फंदा निकालेंगे देखिए इस तरीके से और उसका फिर से दो चैनल लेंगे दो चैनल लेंगे फिर दूसरे घर में इस तरीके से फंदा निकालेंगे और दोनों सैट से में घटाना है ताकि भी रेडी हो देखिए जैसा कि आप देख रहे हैं इस तरीके से में बना लेना है फिर डवल चैनल लेंगे और फिर इस तरीके से घर से हम फंदे निकालेंगे तो आई होप दोस्तों कि आप समझ पारें मैं कैसे बना रही हूँ अगर समझ में ना आये तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताए और मेरे इस वीडियो को लाइक सेर भी ज़रूर करें ताकि बहुत से लोग के पास पहुंच पहें और वो भी असानी से इस गेट परदे को बना पहें और हमें उमीद है कि आप भी ज़रूर ट्राइ करेंगे इस गेट परदे को बनाने का तो देखिए इस तरीके से भी रेडी होगा तो चलिए देखिए कि कैसे बन डाप समझे फिर मैं आपको आगे बताते हूँ पार उेखिए, कि कैसे बनौ första कि में आपको आपको आपकोटी नेनी घ झाल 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 तो देखिए इस तरीके से बन गया और इसकाद हम इसे पलट देंगे देखिए इस तरीके से इसे हम पलट देंगे और पलटने के बाद देखिए आगे हमें क्या करना है तिन या चार चैन लेंगे दो चैन लेकर इसे देखिए इस तरीके से बाहन देंगे वहाँ पर और उसके देखिए फिर से हम वहें सा फंदा निकालेंगे तो एक घर छूट जागा उधर तो इसी तरीके से पूरा भी डेडी होगा देखिए इस तरीके से इधर एक घर छूट या फिर से दो चैन लेंगे फिर इसी तरीके से बनाएंगे तो हमारा घर घरता चलाएगा और लाश्ट में एक बचेगा उसके बाद भी रेडी हो जाएगा तो इस तरीके से में आठ बना लेना है मैं पहले भी आपको कह चूकि आठ या 10 जितना भी बनाएंगे जूरा में बनाएंगे दस बारा इस तरीके से तो देखिए इस तरीके से पूरे में कर लेंगे तो ऐसे इसे ही तरीके से बना लेना है और हमारे एक भी रेडी हो जाएगा देखे इस तरीके से पूरा बना तो I hope कि आप समझ पा रहे हैं कि कैसे ये रेडी हुआ है देखे इस तरीके से मैं आठ बना ली हूँ देखे इस तरीके से पूरा रेडी कर लेंगे इस तरीके से रेडी करने के बाद देखिए मैं पहले ही बना ली हूँ इसे आठ भी रेडी करने के बाद आगे मैं क्या की हूँ देखिए इस तरीके का पहले तो आठ भी हमें रेडी कर लेंगे और उसके बाद देखिए हमें क्या करना इस गेट परदे में देखिए इस तरीके का लड़ी में जो बनाई हूँ आपको दिख रहा हुगा तो देखिए मैं इसमें क्या की हूँ आठ भी भी बनाए तो उसमें एक भी को छोड़के दूसरे भी में हमें लड़ी को जॉइन करना है देखिए बीच में एक भी छुटा हुआ है और दूसरे भी में फिर जॉइन की हैं तिसरे में इस तरीके से चार पाँच छे साथ आठ नो दस गारा बारा तेरा चोड़ा पंदरा इस तरीके से में लड़ी गिरा लेना है हर एक खंड से देखिए और ध्यान देना है कि बीच में एक घर छोड़के हमें तीसरे घर में जॉइन करना है जैसा कि आप देख रही हैं देखिए क्योंकि फिर हमें इसे पलट कर पीछे भी बुनाई करना है तो फिर जो पीछे भी छूटा है उसमें बुनाई करना है तो आगे में जिस तरीके से किये हैं फिर इस गेट पर्दे में पीछे से भी से उसी तरीके से बुनाई करना है देखिए आगे में घर छोड़के देखिए शुरू में एक शुरू किये हैं तो बीच में घर छोड़के तिसरे में जॉइन किये हैं फिर तिसरे से लेके एक बीच में छोड़के चौथे में जॉइन किये हैं और हमें इस तरीके का लरी बनाना है, तो मैं आपको लरी भी बना कर बताँगी, जब मैं पीछे का बनाओगी घर, सेम इसी तरीके से हमें पीछे में बनाना है, तो देखिये, अब हम इसे पलर दिये, इस गेट पर देखो, अब मैं जो आगे बनाई थी तो देखे उसमें लड़ी बना हुआ तो उसको छोड़ के अब हमें ये दोनों में जोईन करना है इस तरीके से देखे I hope कि आप समझ पारे हैं मैं जो बता रही हूँ आपको बहुत सिंपल है तो आप भी जो ट्राइ कीजिए बनाने का तो चलिए अब मैं आपको लड़ी बना कर बताती हूँ कि ये लड़ी कैसे बना देखे हर एक खंट से हमें इस तरीके से बांद के बनाना है पहले इसे बांद लेंगे देखे उसके अथरब बड़ा फंद लेकर फंदे को बांद नहीं है इसके बीच से हमें फिर फंद निकालना है देखे इस तरीके से इस तरीके से लड़ी रेडि होगा फिर उसके बां बड़ा फंद खीच कर फिर हम उसके बीच से फंद निकाल में दो इसस साइड में छोड़ेंगे एक के बीच से निकालेंगे देखिए इस तरीके से तो देखिए ऐसे बन रहा है देखिए फिर उसके बीच से में फंदा निकालना है इस लड़ी में इसे फंदे को बांधना नहीं होता है इसमें सीधे देखिए इस तरीके से फंदा घीच कर फिर इसको बड़ा फंदा करके फिर इसको तब बांद के फिर सेम उसी तरीके से बनता है तो आई होप कि आप समाझ पा रहे हैं हमें कमेंट स्बक्स में जोरो बताईएगा कि आपको कैसा लगा ये गेट और आप समाझ पा या नहीं इस तरीके से लरी बन रहा है तो देखे इस तरीके से लंबाई नाप कर तब बना लेंगे वहाँ पर थोरा सा देखे और लाश्ट में एक दो चैनले कर बान देंगे उसके बाद देखे जो आगे में मैं बनाई हूँ आगे तो बन गया उसको छोड़कर पीछे में तिसरे घर में जोईन करना है देखे इस तरीके से और सेम आगे भी इसी तरीके से बना है एक घर छोड़कर तिसरे में जॉइन करना है देखिए इस तरीके से और फिर सकेन घर से सब घर से में इसी तरीके से लरी बना लेना है और आगे में भी सेम इसी तरीके से बना है तो I hope कि आप समझ पा रहे हैं तो देखिए आप फिर मैं आपको आगे बताती हूं कैसे बना है को कि अभा है झाल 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 तो देखिये बनने के बाद पूरा गेट पर्दा इस तरीके से दिखेगा देखिये जो भी बना था आठ भी जो बनाये थे उस सब पर फिलावर्स लगा देंगे झाल ग पर फिलाइ जो चिटए फिलावर्स देखिये बना थे खर दिखेए एक लड़ी इस तरीके से दिख भी लड़ी थे दिख रहा होगा तो यृट थे पीखर धर पीछे में इस तरीके से बना थे तरीके से लृट देखा एक एक छोड़कर आठ बना है तो चार घर रेड़ी होगा और पीछे में तीन घर रेड़ी होगा इस तरीके से एक छोड़कर बनाना है भी इसका ध्यान रखेंगे देखें पीछे में भी सेम उसी तरीके से बना है बस इसमें ध्यान ये रखना है कि एक घर छोड़कर देखे और तिसरे में जोईन करना है आगे और पीछे में से मिसी तरीके से बनेगा और लाश्ट में जो देखे एक घर आता है वहाँ से दो लड़ी हम बना देंगे से मेसा ही लड़ी पीछे का भी जो भी है तो उससे भी हम जो छोड़े हों उसमें भी लड़ी लगा देंगे और फ्लावर्स देखे लड़ी इस तरीके का बनाना है तो आई होप दोस्तों कि आप समझ गए कि ये गेट परदा कैसे बना है तो आप भी जो ट्राइ करें बनाने का और अगर कहीं समझ में ना है तो मैं कमेंट्स बॉक्स में जोर पूछे मैं आपकी जोर हेल्प करूँगी तो देखे ऐसा गेट रेडी होगा बनकर तो आप भी जोर ट्राइ करें तो आज के लिए तना है दोस्तों फिर मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो मिलूंगे नियो दियान के साथ तब तक के लिए इतना ही ठैंक्स पूर वाचिंग